सुरुmma रिसन्थली पो को ने रेड्मी नोट 9 प्रो का कॉपी करके पोको मडली आंपने का कुछ दिखा हूरेस बनांड के बाद मैंने आप लोग oga को के लिया है M2 कल इसकी पहली सेल थी 11,000 रुपे का फोन है यह लेकिन आइसे आइसे इसे बैंक के डिसकाउंट के साथ में मुझे कुछ 10,250 रुपे का पड़ा है लग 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 सालिट 700 रुपे का डिसकाउंट मिला तो हम लोग चलो इसको खोलते देखते कैसा फोन है So, hey what's up guys, my name is Zaheer and this is the unboxing and my first impression overview of this POCO M2. So, let's begin. So guys, this is POCO M2 box. यहां पर लिखा है इंडिया नंबर बन कॉलिटी स्मार्टफोन ब्रेंड आठे बाइस सब नंबर बन है भाई. मेरे इंडिया लिखा है, POCO M2 लिखा है, यहां पर की POCO M2 लिखा है, पीछे कुछ स्पेसिफिकिशन दी है, 6.53 इंच की FULL HD PLUS डिप्ले है, गोरिला कलास की प्रोटेक्शन है, Helio G80 है, 13 Megapixel का क्वार्ड गैमरा, 5000 mAh बैटरी है, that's good, 6GB RAM है, USB-C port है, बहुत अच्छी का 9 Prime आया था, उसका ही copy version है, सबसे पहले तो हमको यहां पर खाली user guide मिलती है, no cover this time, cover नहीं दिये भाई, यह गलत किये, cover तो देना अची है, sim removal tool है, वो मिल जाता है, उसके बाद हमको यहां पर phone मिलता है, ooh la la, फिर उसके बाद अंदर हम लोग जाएंगे, तो हमको यहां प fast charging दी है, यह तो 10 watt का charger दी है लोग ने, यह क्या मजा क्या है, 18 watt की fast charging है, तो 10 watt का charger क्यों दी है भाई, यह में को बहती बुरा लगा, और यह type C cable है, चलो, लेकिन 10 watt का charger क्यों दी है भाई, में को अभी भी नहीं समझा रहा है, 5000 mAh की battery पे 10 watt का charger, क्या एक साल तक चार्जी कर तो चार केमराज मिलते है, तो जो में कामरा वो 13 MP, फिर 8 MP का अल्टरवाइट सेंसर है, 5 MP का मैक्रो और 2 MP का depth sensor दिया है, उसके अध फ्लेश लाइट है, यह तर फिंगर्पिंट स्कैनर दिया है, जो पोको F1 में कैसा था उसके टाइप का, उपर एकदम चिकनाहड है, प्ल काफी क्लीन है, और बॉट्टम के साइड में हम लोग आएंगे, तो यहां पर हमको एक 3.5 mm headphone jack है, उसके आद यह जो में माइक्रोफोन होल है, फिर Type-C port है, और फिर speaker grills है, और यह साइड में हम लोग देखेंगे, लेफ साइड में, तो में ली तो हमको पावर बटन मिल जा यहां लोग तो, yeah, that's cool, एक चीज मुझह बहुत सही लग रही है, अजो फरस्स इंप्रेशन, जो यह phone का design है, बहुत चीप फीलिंग नहीं दे रहा है ये फोन तो मुझे काफी साही लगा भी हम लोग इसको कुईकली सेट अप कर देते लेकिन एक चीज है बहुत जादा चौड़ा है युजुवली भी फोन जो आ रहे ना वो थोड़े ऐसा नैरो है मतलब ऐसा आइसे पतले है और आइसे उठे के लंबे लेकिन यह जो है न बहुत जादा चौड़ा है यह जैसे यह फोन है यह उसे काफी जादा पतला है समद रहो आइसे साइड बै साइड रखो के तो भी आपको समाझ में नहींगा देखो इसका इसे कितना बहार है और चौड़ाई में तो थोड़ा जादा यह बहुत अच्छी चीज़ लेगी, मतलब 720B देख काम नहीं चलाया, और let's add network, dual band Wi-Fi supported है, देख लो, तो finally चालो हो गया, और बोल रहते हैं, blue twerze नहीं रहेंगे, यह नहीं रहेंगे, वो नहीं रहेंगे, अजिसा तो कुछ नहीं है भाई, इधर देखो, कितने सारे फाल्टो के अप्लिकिशन है, देख रहो, कितने सारे अप्लिकिशन है फाल्टो, बट इसके अंदर 60Hz की refresh rate है, that's okay I guess, यह जो phone है guys, इसमें 64GB internal storage है, all specs में जाके दिखाऊ हो, तो सबसे important चीज़ जो इसका processor है, वो MediaTek का Helio G80 chipset है, बट दो लाक का, उसका score आता है, समझे रहो ना, तो भाई, मतलब काफी powerful है, especially यह 10,000 के price range में, 10,000 रुपया ने, यह 11,000 वाला variant है, 6GB RAM के साथ, 11,000 रुपया ने, यह 11,000 रुपया रेड्मी 9 राइम, या Poco M2, जो भी आप कहलो, because यह तो Poco M2 है, समझे रहो, लेकिन Redmi 9 राइम भी सेम ही है, खाली इसमें 4GB RAM है, इसमें 6GB RAM है, okay guys, quickly मैं आप लोगों को, display का test दिखा देता हूँ, 1080p 60fps है, लेकिन HDR का support नहीं है, that's okay I guess, what, अच्छा, अपडेट हुआ गया, yes, अपडेट हुए कुछ applications, कभी-कभी होता है, मतलब, स्टार्टिंग में कोई भी आप फोन अन करते हो ना, तो ऐसा होता है, वो application अपडेट हो गया होते होता है, वाव, मतलब, ठीक लग री, display quality भी, अगर मैं ब्राइटनेस फूल कर दू, तो ब्राइटनेस भी काफी खासा, मतलब, वेथे, नथिंग, एक्स्ट्राओडिनरी, बट ठीक थाक है, वापस से क्रेश होता है, त्रीन बार यूटूब बंद वा है, वीविंग इंगल भी ठीक थाक है, मतलब, काम चलाओं है, समेलो, ये प्राइज में से और क्या ही उमीड की जा सकती है, और मुचे ना हमेशा से इंफिनिक से पस एक ही शिकायत रहती है, उनके यार प्रोसेसर्स में अदम नहीं होता था, अब उस चितिंग कामरा 5,000 इमेज की बैठरी है, और अटरावर्ट का फास्ट चार्जिया दिया है, नाट बैड, नाट बैड, इस्पीकर्स आर क्वाइट गुड, डिस्प्ले भी अच्छे है, स्पीकर्स भी ठीक थाक है, मैं भी एक गाना चला जिता हूँ, तो आपको थोड़ा और अच्छे से अंदादा हो जाएगा, स्पीकर्स का, नाइस, नाट बैड, स्पीकर्स भी काफी दमदार है, काफी लाउड है, मतलब बहुत जादा बेसी नहीं है, बर ठीक ठाक है, स्पेशली ये प्राइज में, क्वालिटी अच्छी है, मतलब लाउडनेस मस्त है, बहुत जादा हाई क्वालिटी नहीं है, मतलब इसा रिच्छनेस में इतना रिच्छन नहीं है, बाकि ओवराल फोन में को अधादा फर्स्ट इंप्रेशन काफी सही लग रहा है, क्वालिटी नहीं है, मैं क्विकली देखो, आपको इस स्कानर का स्टेस्ट दिखा जो, फिंगर्पिंट स्कानर का देखो, टैप खुल गया, टैप किया, खुल गया, ओ वाउव, फेस अनलोग काफी फास्ट है, फट करके खुल जाता है, एक सेकंड में लगता है, उस से जादा स्लोग तो जाला फिंगर्पिंट स्कानर है, अलब ठीक है, दोनों भी काफी काम चला हुए, काफी अबब विज मैं पूलना चाहुआ, तो ये था में में अभी फिंगर्पिंट स्कानर वगयरा का टेस्ट, अभी ना हम लोग क्विकली कैमरास का टेस्ट कर देते, ओ वाव, शेटर स्पीड इस काफी क्विक, हम लोग फटाफट फटोफ देख लेते, तो ये में सेंसर से कीची भी है, यहाँ पर बहुत जादा लाइट है, फिर भी देख लो जब जूम करो ना, तो हलका-फलका यहाँ पर आपको ये नॉइस देखने को मिल जाती है, ये अच्छी फूट वाई है, काफी सही फूट वाई है, डीटेल भी अच्छी है, मतलब 48-megapixel वाली कैमरे के कंपरसम में डीटेल बहुत जादा डाउन है, वो रिच्छनेस ने आ रही फोटो में समझ रहो ना, इसको नॉइजी लग रहा है इमिज थोड़ा सा, और इधर पर देख लो, इस नॉट बैड, यह नॉर्मल मूड है by the way, यह अल्ट्रावाइट से कीचावा है, कलर जादा शिफ्ट नहीं है, यह अल्ट्रावाइट चैमरे का जो परफॉर्मिंस है, वो काफी जादा इंप्रासिव है, कलर्स और क्वालिटी में जादा फरक नहीं है, यह मेन लैंस है देखो, उसका यह यह ल्ट्रावाइट है, वाव, नॉट बैड, ठीक था, क्या तो फर्स्ट इंप्रेशन, आप लोग चाहते हों कि हम इसका कैमरा टेस्ट को रूसें, दू लेट मी नो, उसके इसाब से हम लोग करेंगे, यह फ्रंट फीसिंग कैमरे का फोटो है, बॉट ज्यादा बूध कर दिया है, पता नहीं किया है, यह देख्लो यह पोट्रेट फोट्व है, इस तो पूरा च़टम चहरा और ब्लू आप बुर भी ब्लू कर दिया है बहुत जादा कूल कर दिया हैह बहुत लूट ज दीटेल्ट बहुत सही है यार, डीटेल्स वगरा बहुत मस्त है, डाइनमिक रेंज भी ठीक ठाक है, लेकिन बहुत जादा जो वाइड बैलन्स है, वो एकदम खराब कर दिया, बाकी तो बाइड डीटेल्स वगरा, सेल्फी में एक नंबर है, तो ये था मेन केमरा के फोटो गाईज, अभी हम लोग व अधेर और लाइड के बीच में करू तो, और देखो, अगर फोकस के बात करू तो, हाँ, मस्त है फोकस, लेकिन जो क्वालिटी है, वो इतनी अच्छी लगरी नेम को अन दा स्क्रीन, तोड़ा थोड़ा नॉइजी है, पिक्चर और जो वीडियो है, बेसा जूम होता है, ब अगर मैं आपको अपना परस्पेक्टिफ दिखा दू देखो, इसकी मतलब इतना बड़ा तो मेरा हाथ निया, लेकिन जो अल्ट्रावाइट का कमाल रहता ना, इसके वैसे बतलब बड़ा दिखता हो, ऐसे कॉर्दर में जाओ, तो कैसा डिस्टॉर्ट होता है, फिक्स फो कूल भाई देखरो, वेरी नाइस भाई अच्छा है, वीडियो मस्त बनता देखो, गजब, वेरी नाइस, तो भाई, वीडियो टनिटी तो काफी सही बनती है, मैं अब ये प्राइस पे बहुत ज्यादा इंपरासिव में को लागा ये फीचर, ये वीडियो में फ्रेंट फ सही बन रहा है, और ओडियो भी सहारी जो वीडियो की थी, वो सब इसी से रिकार्ड भी है, तो, what do you think about the video and audio quality of this phone, do let me know in the comments, yeah. So guys, जैसे आपने देखा, ये था video test of this Poco M2, what do you think, में को बताओ, कमेंट में क्या लगा, आपको कैसा लगा ये फोन का वीडियो, as of the first impression, में को look-wise phone काफी सही लगा, मतलब, इतना कुछ, बहुत जादा expensive नहीं लगता है, लेकिन जो, एक्तम simple look आता है, मुलता है, minimal look है, जैस लगता हाथ में, तो ज्यादा slip नहीं होता, फोन हाथ से, बिसीकली, इसके लिए टेक्च्चर दिया, और इन लोग ने cover भी नहीं दिया, भाई, फोन के साथ में, तो ये एक बहुती बुरी चीज लगी में को, लेकिन जो overall phone है, display मेरे को बहुत अच्छा लगा, as of the first impression, पांच हजार एमेज की बैटरी दिये, no problem in that, but, भाई, दस वर्ट का चार्जर कौन देता है, यार, दस हजार रुपर, दस बारा हजार रुपर में, सबको 18 वर्ट का चार्जर मिलता है, ये 10 वर्ट का चार्जर है, ये 10 वर्ट का चार्जर है, लेकिन इसके अंदर, ये box के तो मेंको फोन तो काफी सही लगा, is the first impression, और आपको क्या जानना ये फोन के बारे में, do let me know, तो उसके हिसाब से मैं इसके उपर वीडियो बनाऊगा, बहुत सारे फोन आचुके गाई, बहुत सारी वीडियो आने वाली है, then stay tuned रहिए, आपको बहुत मजा आने वाला, और भी आपको ऐसे ही content मिलते रहे, thank you so much for watching this video guys, bye.